प्रदेश में कॉन्ट्रैक्ट दिहाड़ीदार कर्मचारियों का सरकार शोषण कर रही है। विभिन्न विभागों में इन्हें समय से वेतन नहीं दिया जा रहा है। तीन तीन माह से कर्मचारी वेतन से वंचित हैं। यह अन्यायपूर्ण है। सरकार इस तरह इन कर्मचारियों का शोषण बंद करे। यह विचार प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता दीपक शर्मा ने रखे। उन्होंने कहा कि ठेका प्रथा ने कर्मचारियों को असहाय और गुलाम बना दिया है। बंधुआ मजदूरों की तरह बर्ताव हो रहा है। वेतन भी पूरा नहीं मिल रहा। उन्होंने कहा कि बहुत से विभागों में तीन तीन महीने बाद वेतन दिया जा रहा है। कांग्रेस प्रवक्ता ने कहा कि थोड़े से वेतन पर मजबूरी में काम कर रहे इन कर्मचारियों के प्रति सरकार का रवैया भेदभावपूर्ण है। कायदे से इन कर्मचारियों को हर माह वेतन दिया जाना चाहिए। दीपक शर्मा ने कहा कि ईपीएफ के नाम और भी इन कर्मचारियों के साथ अन्याय हो रहा है। ईपीएफ काटा तो जाता है, लेकिन इन्हें मिलता नहीं है। कांग्रेस नेता ने कहा कि सरकार इन कर्मचारियों की छंटनी कर रही है, जबकि बड़े अधिकारी अपनी कुर्सियाँ बचा लेते हैं और जमीनी स्तर पर प्रदेश की सेवा कर रहे कर्मचारियों पर छंटनी की गाज गिराई जा रही है। दीपक शर्मा ने कहा कि बिजली बोर्ड में कर्मचारियों के साथ जो नीति सरकार अपना रही है, वह अन्यायपूर्ण है। निजी कंपनियों को फ़ायदा पहुँचाने के उद्देश्य से बिजली बोर्ड को बर्बाद किया जा रहा है। कांग्रेस नेता ने कहा कि भाजपा सरकार के कर्मचारियों के प्रति भी कोई नीति नहीं है और न ही साफ़ नियत है। इससे न केवल विकास प्रभावित हो रहा है, बल्कि कर्मचारियों का मनोबल भी गिराया जा रहा है। उन्होंने सरकार से मांग की कि कर्मचारी वर्ग के प्रति सरकार अपना दृष्टिकोण स्पष्ट करे और भेदभाव की नीति को बंद करे।
हिमाचल सरकार कॉन्ट्रैक्ट और दैनिक वेतन भोगियों के साथ अन्याय कर रही है, उनका शोषण हो रहा है। बहुत समय से ऐसा देखने में आ रहा है कि इन लोगों को जो मजबूरी में थोड़ी सी तनख्वाह के ऊपर काम कर रहे हैं, उन लोगों की ना पूरी तनख्वाह दी जा रही है और तीन तीन महीने इनको तनख्वाह नहीं मिल रही है। साथ ही जो इनका ईपीएफ काटा जा रहा है, वो भी इनको नहीं मिल रहा है। सरकार इस तरह का अन्याय ना करे। ब्यूरोक्रेसी अपने पदों को तो बचा लेती है, लेकिन नीचे जितने लोग हैं उनकी छंटनी की जा रही है। जिस तरह से बिजली बोर्ड को तहस नहस करने की सरकार की योजना है और वहाँ पर जो कर्मी काम कर रहे हैं उनकी छंटनी चल रही है। सभी विभागों में जिस तरह से उनकी छंटनी की जा रही है, वेतन जो दैनिक वेतन भोगी हैं उनकी, ये पूर्णतः अन्यायपूर्ण है। इन लोगों ने इतनी मेहनत से प्रदेश की सेवा की है, इनके साथ इस तरह का शोषण नहीं होना चाहिए। समय पे इनको हर महीने की निश्चित तारीख के ऊपर वेतन मिलना चाहिए, ये हमारी सरकार से मांग है।
पीएल टीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।